इंश्योरेंस रेगुलेटर are IRDAI यानी IRDAI ने इस हफ्ते बीमा एजेंटों के कमीशन को लेकर ड्राफ्ट नोट जारी किया है और उस ड्राफ्ट में एजेंटों के कमीशन की अधिकतम सीमा को 20 फीसद रखने का सुझाव दिया। अभी तक कुछ बीमा पॉलिसियों पर एजेंट को 30 से 35 तक कमीशन मिलता है। इसके अलावा बीमा एजेंट के लिए पॉलिसी के 5वें, 10वें और 15वें वर्ष में बिल्ड इन कमीशन का भी प्रस्ताव है। सर, IRDAI ने जो ड्राफ्ट नोट जारी किया इसमें और क्या-क्या सजेस्ट किया गया है, क्या स्ट्रक्चर बताया गया है?
शुभम, ये सबसे महत्वपूर्ण खबर इसलिए है क्योंकि बीमा कंपनी एजेंट को कितना कमीशन देती है, इसका सीधा असर बीमा कंपनी के अपने कारोबार और उत्पाद की लागत पर भी पड़ता है और इसके साथ उसका असर बीमा लेने वाले व्यक्ति पर भी पड़ता है, क्योंकि उस हिसाब से उसे लागत दी जाती है। IRDAI पिछले दो तीन साल से इस जद्दोजहद में थी कि किसी तरह वो बीमा कंपनियों को एक आदर्श ढांचा बनाकर दे सके जिसमें एक समान एकरूपता आ सके कि कौन सी कंपनी लाइफ इंश्योरेंस और जनरल इंश्योरेंस की कंपनी किस तरह से अपने अपने कमीशन बांटेगी। हम और आप सामान्य लोग जो बीमा खरीदते हैं उन्हें पता भी नहीं है, उनके पास इस बात की जानकारी भी नहीं है कि जो बीमा खरीद रहे हैं उसमें एजेंट को मिलने वाला कमीशन कितना होता है। पहले मोटे तौर पर समझें कि आ, आ, इंश्योरेंस रेगुलेटरी अथॉरिटी ने जो अपने इस आ, इस प्रस्ताव में जो कमीशन का स्ट्रक्चर तय किया है वो समझना हमारे लिए ज़रूरी था कि जब आप बीमा पॉलिसी खरीदें तो आपको पता रहे कि आप इतना कितना कमीशन दे रहे हैं। आ, दो अलग अलग पैमाने रखे हैं। जनरल इंश्योरेंस के लिए एक अलग से स्ट्रक्चर तय किया गया है कमी, कमीशन का, और लाइफ इंश्योरेंस में कंपनियों को थोड़ी छूट दी गई है, एक, एक किस्म की फ्रीडम दी गई है, फ्लेक्सिबिलिटी दी गई है, जिसके आधार पर वो अपने कमीशन को तय कर सकते हैं। सिंगल प्रीमियम पॉलिसी पर फर्स्ट ईयर का का प्रीमियम की कैपिंग दो परसेंट कर दी गई है। जो ग्रुप फंड बेस्ड पॉलिसीज पॉलिसीज़ हैं उन पर एक परसेंट कर दी गई है, और जो रेगुलर प्रीमियम पॉलिसीज़ हैं उन पर अधिकतम कैपिंग बीस परसेंट की कैपिंग कर दी गई है, और रिन्यूअल प्रीमियम पर दस परसेंट का का कमीशन मिलेगा। ये स्ट्रक्चर तय किया गया है। IRDAI ने यह कहा है कि लाइफ इंश्योरेंस इंश्योरेंस ऐसी लाइफ इंश्योरेंस कंपनियां जिनके मैनेजमेंट मैनेजमेंट एक्सपेंसेस जो लिमिट्स तय की गई हैं उससे सत्तर फीसदी से नीचे हैं, वो अपने कमीशन स्ट्रक्चर को कस्टमाइज़ कर सकते हैं, यानी अपने कमीशन स्ट्रक्चर को बदला बदल सकते हैं। लेकिन जिनके खर्च प्रिस्क्राइब्ड लिमिट के सत्तर परसेंट से ज़्यादा हैं उन्हें इन सख्त कैपिंग्स का या इन सीमाओं का पालन करना पड़ेगा। जनरल इंश्योरेंस कंपनियों के लिए के लिए जो नियम तय किए गए हैं उसके उस हिसाब से आ, आ, जनरल इंश्योरेंस कंपनियां हेल्थ और अलग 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 पॉलिसीज पॉलिसीज पर दो फीसदी से लेकर सात फीसदी तक का प्रीमियम तय कर सकती हैं। ये नियम IRDAI ने तय किए हैं और इसका असर हमें इंश्योरेंस इंडस्ट्री पर आने वाले समय में दिखाई देगा।
सर, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी?
सबसे बड़ी ज़रूरत शुभम इस बात को लेकर थी कि इंश्योरेंस कंपनियां, कंपनी जैसा हमने शुरुआत में कहा कि इंश्योरेंस कंपनियों की कॉस्ट का एक बड़ा हिस्सा कमीशन देने में जाता है और रिजर्व बैंक IRDAI ने जब पिछले दिनों में बैंक में इंश्योरेंस कंपनियों के एक्सपेंस मैनेजमेंट की लिमिट्स तय की थी और ये कहा था कि बीमा कंपनियां एक निर्धारित सीमा से अधिक मैनेजमेंट पर खर्च नहीं कर सकती क्योंकि उसकी लागत बीमा खरीदने वाले व्यक्ति के पास या तो पॉलिसी की प्राइस में या प्रीमियम के प्राइस में जोड़कर आती है।
कमीशन में ज़्यादा
तभी यह बहस शुरू हुई थी कि अब कमीशन की प्रक्रिया भी एक समान रूप में पारदर्शिता होनी चाहिए। दूसरी बड़ी चीज़ ये थी कि कमीशन को लेकर कई कंपनियां और उनके बीच में काफ़ी कंपटीशन था। उस कंपटीशन में अलग अलग तरीके से कमीशन ऑफर भी किए जाते थे बीमा कंपनियों में। तो इसलिए भी नियामक की जिम्मेदारी थी कि इस प्रक्रिया को बदले। मौजूदा परिस्थिति परिस्थिति जो अभी स्थिति है उसमें पहले साल के प्रीमियम पर 40 परसेंट तक कमीशन दिया जाता है इस लेवल तक। यानी मान लीजिए पहले साल का प्रीमियम अगर आपका का एक हज़ार रुपये तो उसका 40 परसेंट हिस्सा सीधे सीधे बीमा एजेंट को कमीशन के तौर पर चला जाता है। सिंगल सिंगल प्रीमियम प्रोडक्ट्स के ऊपर जो मौजूदा कमीशन है वो दो परसेंट से साढ़े सात परसेंट अलग अलग कैटेगरीज में दिया जाता है। तो ये जो गफ, गफलत थी, कई तरीके के स्लैब थे और कई आ, कई तरीके के प्रीमियम रेट्स थे, इन्हें ठीक करने के लिए इंश्योरेंस रेगुलेटरी अथॉरिटी ने ये नया प्रस्ताव रखा है।
सर, फ़ायदे क्या? पारदर्शिता आएगी, आपकी बात समझ के मुझे लगा एक तो पारदर्शिता आएगी, और क्या क्या फ़ायदे होंगे?
दो तीन बड़े फायदे हैं। पहली चीज़ तो ये कि बीमा कंपनियों को अब काफ़ी फ्रीडम मिलेगी अपने खर्च के हिसाब से से आ, आ, कमीशन तय करने में, और इसका इसलिए यदि जो बीमा जो बीमा कंपनियां अपने एजेंट के कमीशन को सीमित कर सकती हैं, वो शायद ऐसा नियामक मानता है कि अपनी पॉलिसीज़ को सस्ता कर सकती हैं, पॉलिसीज़ में मिलने वाली सुविधाओं को लोगों को और ज़्यादा बेहतर ढंग से दे सकती हैं और कॉस्ट ऑफ पॉलिसी होल्डिंग कम हो सकती है। दूसरी चीज़ है कि एक स्टैंडर्ड स्ट्रक्चर होने के बाद बीमा कंपनियों में स्वस्थ प्रतिस्पर्धा बनेगी क्योंकि कोई कंपनी दूसरे एजेंट की तुलना में ज़्यादा कमीशन नहीं देगी। और तीसरी चीज़ है कि सबसे महत्वपूर्ण बात है कि खरीदार को, ग्राहक को ये पता रहेगा कि वो जो पॉलिसी खरीद, हाँ, जो पॉलिसी पर प्रीमियम दे रहा है उस पर कमीशन कितना है।
कि मेरे प्रीमियम में से कितना पैसा कमीशन में जा रहा है।
और बल्कि पॉलिसी नोट पर यह बात अब लिखने का आदेश भी जारी हो गया है कि उसमें एजेंट का कमीशन कितना है, एजेंट को कितना कमीशन दिया जा रहा है। और ये बहुत ज़रूरी है जानना कि आपके एजेंट को आप म्यूचुअल फंड खरीदते हैं तो आपको पता नहीं कितना कमीशन आपको देना पड़ता है, या आप बाकी भी कोई सामान खरीदते हैं तो जो कमीशन है वो एक किस्म का फीस है और वो उसकी कॉस्ट में बिल्ट होती है, तो ग्राहक को पता होना चाहिए। तो तीनों तरह से तरह से नियामक ने इस स्ट्रक्चर को पारदर्शी करने की कोशिश की है।
सर, सबसे बड़ी कंपनी है LIC, उसके कामकाज पर कैसे असर पड़ेगा?
LIC पे सबसे महत्वपूर्ण असर पड़ेगा क्योंकि LIC में अभी जो कमीशन का स्ट्रक्चर है उसमें कई सारी अलग अलग पॉलिसीज़ पर 15 से 35 परसेंट तक का कमीशन दिया जाता है LIC एजेंट्स को को ये इन जब ये IRDAI का प्रपोजल आया और उसके बाद LIC चूंकि लिस्टेड कंपनी है तो LIC के कामकाज की समीक्षा शुरू हुई और उस मामले में एमके ग्लोबल की मैं एक रिपोर्ट पढ़ रहा था, वह बताती है कि LIC के अलग अलग प्रोडक्ट पर 15 से 35 परसेंट का कमीशन दिया जाता है, जबकि 3 से 7 परसेंट का कमीशन एजेंट्स को एडिशनल रिवार्ड के तौर पर मिलता है, अतिरिक्त रिवार्ड के तौर पर मिलता है। आ, अब जब और इसके अलावा रिन्यूअल्स पर, पर कमीशन मिलता है। अब जबकि बीस परसेंट की मैक्सिमम रेगुलर प्रीमियम पर कैपिंग आ गई है जो IRDAI ने तय की है, तो अब LIC को अपने कमीशन के ढांचे में बदलाव करना पड़ेगा, रिस्ट्रक्चर करना पड़ेगा, क्योंकि अब पूरे उद्योग के लिए एक समान नियम तय हो गए हैं।
बदलाव करना होगा।
तो LIC के एजेंट्स को मिलने वाले कमीशन में इस नए फैसले के लागू होने के बाद जब भी ये नोटिफाई होगा तो उनके को मिलने वाले कमीशन में कमी आ सकती है।